हेलो गाइस, चलो आज बनाते हैं banana pancake. मुझे अपने बच्चे के टिफ़िन के लिए बनाना है। आप चाहे तो बनाना यूँ ही खा सकते हैं, बट इसकी रेसिपी अगर ट्राई करेंगे तो यकीन मानिए आपके बच्चे खुद अपने हाथ से खाएँगे और बहुत चाव से खाएँगे। इसके लिए हमें चाहिए कुछ नहीं, बस दो बनाना और ये है आटा घर का पिसा हुआ। चाहे तो आप मैदा भी ले सकते हैं, बट हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हेल्दी ज़रूर से लीजिएगा। फिर शक्कर आपके बच्चे के टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ये है बेकिंग पाउडर जो कि अमूमन हर घर में रहता है, उसे आप ज़रूर से डालिएगा। और एक इंग्रेडिएंट है जिससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी, वो है वनीला एसेंस। जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है दूध। ये बॉईल किया हुआ दूध है, आप कच्चा दूध बिल्कुल भी नहीं लेना, बॉईल किया लेना। इतनी सारी चीज़ों से आप सिंपल से बहुत फ्लफ़ी और टेस्टी बना सकते हैं। चाहे तो बनाते बनाते एक खुद खा लीजिए, क्योंकि माएँ अक्सर अपना ध्यान नहीं देती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम बनाना लेंगे और उसे हम पील कर लेंगे। पील करने के बाद इसे फोक की हेल्प से हमें मैश करना है। कोशिश ये कीजिएगा कि मैश अच्छे से हो जाए, ताकि ये एक स्मूथ पेस्ट बनाना है हमको, ताकि हमें आगे इसे बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। देखिए मैंने एक स्मूथ पेस्ट बना लिया है। अब इसमें डाल लेंगे इंग्रेडिएंट्स, शक्कर डालेंगे, उसके बाद ये है वनीला एसेंस। वनीला एसेंस ज़रूर से डालिएगा क्योंकि इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और इसके बाद हम डालेंगे बेकिंग सोडा, इससे इसमें फ्लफ़ीनेस बनेगी, आपका जो बनाना केक है बहुत फ्लफ़ी बनेगा। और ये है आटा, एक कप आटा। आप अपने हिसाब से अपने लिए भी बना रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी डबल कर दीजिएगा। फिर इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है, मिक्स मिक्स मिक्स। अब इस रेसिपी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि हमें इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, क्योंकि हमने बेकिंग सोडा डाला है। तो जब आप एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे तो ये फ्लफ़ी बनेगा। इसमें दूध जो है थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है। जितनी ज़रूरत हो उतना आपको इसमें डालना है। कब तक फेंटना है, जब तक कि ये थोड़ा सा नॉर्मल होना चाहिए, ना एकदम पतला होना चाहिए और ना एकदम गाढ़ा होना चाहिए। डोसा बैटर के जैसे तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, उससे थोड़ा सा मोटा बैटर होना चाहिए। देखिए ये बहुत थिक लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और दूध इसमें डाला है और अब देखिए ये एकदम परफेक्ट बैटर है। आप एक से दो बार यदि घर में ट्राई करते हैं तो आप आसानी से pancake बना लेंगे। और ये एक टिफ़िन के लिए तो बहुत अच्छी रेसिपी है। सुबह सुबह जब हमारा कुछ बनाने का मन नहीं करता है तो अनहेल्दी बनाने की जगह हम ये रेसिपी बच्चों को बनाकर टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत अच्छे से बच्चे एंजॉय करेंगे रेसिपी को। देखिए मैंने एक तवा ले लिया, ये वही तवा है जिस पे हम अक्सर अपनी रोटियां बनाते हैं, इसी में ही pancake बन जाएगा।
अब हमें एक बैटर लेना है एक चम्मच की सहायता से। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ग्रीस करेंगे इसको। ऑयल लगाएँगे तवे में, क्योंकि ड्राई तवे में डालेंगे तो चिपक जाएगा। फिर हम स्पून की हेल्प से जो बैटर है उसको तवे में लेंगे और उसे देखिए ऐसे तरह अच्छे से एडजस्ट करेंगे। देखिए वीडियो में मैं किस तरह से अच्छे से टैप टैप करके इसे एडजस्ट कर रही हूँ और उसके बाद इसे पकने देंगे गैस पर। गैस जो है आपको मीडियम लो फ्लेम में रखना है, ना हाई रखना है और ना ही लो रखना है। अगर लो रखेंगे तो पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा और अगर हाई रखेंगे तो आपका pancake जल सकता है। तो इस बात का ख़ास ध्यान रखिए कि मीडियम लो फ्लेम में आपको इसे अच्छे से पकाना है। देखिए बबल्स जैसा आपको दिख रहा होगा, ये साइन है कि इसका मतलब ये वन साइड में अच्छे से पक गया है। और जहाँ जहाँ आपको बबल्स नहीं दिख रहे हैं तो आप तवे की, तवे को हटा हटा के आप उसको कुकिंग कर सकते हैं। देखिए इस साइड से नहीं दिख रहा है तो मैं गैस की आंच में इस साइड वाला तवा को रखूँगी तो यहाँ पे भी बबल्स आने स्टार्ट हो जाएँगे। फिर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको ग्रीस करेंगे, ऑयल लगाएँगे, दैट्स इट. नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा कि हमें इसे फ्लिप करना है। ओके, आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा प्रोसेस। आप ज़रूर से अपने घर में ट्राई कीजिएगा। जब मैंने पहली बार ये रेसिपी अपने बच्चे के साथ शेयर की थी और उसे खिलाया था, उसे बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। अब वो अक्सर ये चीज़ें टिफ़िन में भी लेकर जाता है। तो टिफ़िन में ऐसी चीज़ें भी देनी चाहिए जो बच्चों की फेवरेट हो, ना कि जो हमारी फेवरेट हो। डेली के आइटम से ये कुछ अलग है। फ्राइडे को आप ये बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे बहुत अच्छे से चाव से खाएंगे। और देखिए बातों ही बातों में मैंने सेकंड pancake भी बना लिया अपना और इसमें भी बबल्स आने लग गए। ये सुबह छः बजे मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। तो आपको ये वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाना, क्योंकि हमेशा मेरे दिमाग में ये चलते रहता है कि आज मुझे आपके साथ क्या शेयर करना है, आज आपके साथ क्या रेसिपी शेयर करना है जिससे आपको हेल्प मिले और जो वीडियो है वो इन्फॉर्मेटिव हो। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।